नमस्कार दोस्तों, गुजरात चुनाव पर जब से मैंने लाइव करने का सिलसिला शुरू किया है, लगभग रोज़ाना ही हम इस पर चर्चा कर रहे हैं। उस लाइव के दौरान बहुत सारे गुजरात के लोग फैंस हमारे जुड़ने लगे हैं, बहुत सारे नए सब्सक्राइबर आ गए हैं और कुछ लोगों ने चैनल को सपोर्ट भी किया है, चैनल को आर्थिक सहयोग भी मिला है और हमारी रीच भी गुजरात में इस लाइव के बाद बढ़ी है। मैं अचानक ही कमेंट्स देख रहा था वीडियोस के नीचे, तो दो तरह के कमेंट आए। एक जनाब ने मुझे ये कमेंट करके कहा कि हर्ष जी, आप गुजरात के चुनाव को कवर क्यों नहीं कर रहे हैं। उनका शायद टारगेट था ये कहने का कि भाई आप डोर टू डोर जैसे करते हैं, सभी चैनल वाले घूम रहे हैं। मैंने उन्हीं के बारे में मेरा ये पहला जवाब है कि इस तरह के वीडियो तो मैं बनाता नहीं हूँ। पब्लिक ओपिनियन टाइप के बहुत सारे मीडिया वाले हैं, तो एक सिंपल काम है कि आप निकल जाइए और लोगों की ओपिनियन ले लीजिए। मेरे चैनल के जो सब्सक्राइबर हैं, यूजर्स हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि राजनीतिक मुद्दों पर मेरी अपनी राय क्या है। इसी वजह से चैनल का नाम हर्ष की बात भी है। मैंने कहा कि नहीं साहब, ऐसे वीडियो मैं नहीं बनाता हूँ। एक ने सवाल ये पूछा कि साहब आपका एक अंदाज़ा गलत साबित हुआ। मैंने कहा यार क्या अंदाज़ा गलत साबित हुआ? उन्होंने कहा कि आपने एक बार वीडियो में ये कहा था आपने किसी कि ajit anjum जो जाने माने पत्रकार हैं, बहुत समय से जो उत्तर प्रदेश के चुनाव से फील्ड में नज़र नहीं आ रहे हैं, अपने घर से ही स्टूडियो से ही अपने वीडियोस बना रहे हैं, तो वो फील्ड में कब निकलेंगे? तो आपने ये कहा था कि गुजरात चुनाव आने पर ajit anjum जरूर मैदान में नजर आएंगे। तो उन्होंने कहा कि हर्ष जी आपका ये अंदाज़ तो गलत साबित हो गया। गुजरात चुनाव लगभग आधा होने को आया, एक दिसंबर को मतदान होने जा रहा है, अब तक तो ajit anjum मैदान में नज़र नहीं आए। मैंने कहा हाँ यार ये तो बात सही है, तो मैं गलती मानता हूँ भाई इसमें, ये मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। एक तीसरे शख्स ने मुझसे सवाल ये पूछा कि हर्ष जी, ajit anjum, साक्षी जोशी और कई और ऐसे लोग हैं जो फील्ड में यूट्यूबर्स हैं और anti modi एंटी बीजेपी अभियान में जुड़े रहते हैं, वो लोग गुजरात के चुनाव को कवर क्यों नहीं कर रहे हैं? जबकि उन्हें तो मोदी के खिलाफ मसाला जुटाना था, तो मोदी के खिलाफ मसाला खूब मिल सकता था गुजरात से, वहां पर कोई कवर करने के लिए नहीं गया। पश्चिम बंगाल में सब पहुंचे हुए थे।
उन सब लोगों के लिए आज ये छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगा, समय ज़्यादा ख़राब नहीं करूंगा आपका। देखिए, ajit anjum जी आजकल पुरस्कार लेने में बिजी हैं। उन्हें हाल ही में दो पुरस्कार मिले हैं। कुलदीप नैयर सम्मान जो गांधी शांति प्रतिष्ठान द्वारा प्रगति मैदान के सामने है, वहाँ उनके द्वारा दिया गया, और एक किसान ट्रस्ट जो स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह ने बनाई थी और अब उनके पोते जयंत चौधरी राज्यसभा के सांसद और राष्ट्रीय लोकदल के प्रमुख हैं, वो उसको रन कर रहे हैं। एक पुरस्कार उनकी तरफ से अभी हाल ही में उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में दिया गया ajit anjum को। तो फिलहाल तो यही इन्हीं दो कामों के लिए वो घर से निकले हैं कि उन्हें दो पुरस्कार मिल जाए। वहाँ पर भी उन्होंने अपनी स्पीच दी, दोनों जगह स्पीच ऐसी ही दी कि मैं मोदी के खिलाफ क्यों हुआ। साफ तौर पर मैंने एक वीडियो अलग से बनाया भी था, Global Harsh पर बनाया था अपने तीसरे चैनल पर, कि ajit anjum ने उस स्पीच में क्या कहा, और उसमें एक छोटा सा इंसिडेंट भी उन्होंने बताया था कि टीवी नाइन चैनल की जब शुरुआत हो रही थी तब, अ, नरेंद्र मोदी ने, अ, मुझे और विनोद कापड़ी को, जो पत्रकार हैं एक और, अब तो पता नहीं है विनोद कापड़ी क्या करते हैं, किताब विताब शायद लिखने लगे हैं, डॉक्यूमेंट्री वगैरह बनाते हैं, कि हम दोनों के बारे में नरेंद्र मोदी ने कहा था कि अच्छा आप हो पहले वाले और आप हो दूसरे वाले, इतना हम हमारे बारे में कहा था। तो निश्चित रूप से उनका इशारा इसी तरफ था कि आप मोदी का विरोध करने वालों में, अ, अग्रणी हैं। और इस, इसके साथ ही, अ, टीवी नाइन के चैनल के जो मालिक थे, सीईओ वगैरह थे, मैं नहीं पता कौन था, अ, उनसे भी नरेंद्र मोदी ने ये कहा था कि आपने तो अपने चैनल में ऐसे लोगों को रख लिया है जिनकी रग रग में मोदी को गाली देना है। तो उसी बात से, उसी इंसिडेंट के बाद ajit anjum जी ने फैसला किया, कसम खाई कि नरेंद्र मोदी के खिलाफ ही काम करूंगा, चाहे वो पीएम रहें या ना रहें। और उसके बाद से आप सब जानते ही होंगे कि फिर दौर आ गया, किसान आंदोलन का दौर एक चला, फिर उत्तर प्रदेश के चुनाव आ गए, पश्चिम बंगाल के भी चुनाव हुए। इन सब में ajit anjum फील्ड में नजर आए, अपने यूट्यूब चैनल को स्टैब्लिश किया उन्होंने और अच्छी खासी रीच है, लाखों सब्सक्राइबर उनके हो चुके हैं, हमसे तो बहुत बड़ी रीच है उनकी। बड़े पत्रकार भी हैं, इतने चैनल्स में संपादक रहे हैं, हमारे जैसे लोगों को तो उन्होंने बहुत बार नौकरी पर रखा होगा और निकाला भी होगा। तो मैंने दोस्तों यही कहा था आपसे कि उत्तर प्रदेश के चुनाव के बाद ajit anjum गुजरात का चुनाव कवर करने के लिए निकलेंगे, लेकिन नहीं निकले हैं। मैं बताता हूं क्यों नहीं निकले हैं। वो जानते हैं कि गुजरात के चुनाव में वो कितना भी कवर कर ले, कितना भी घूम ले, सब जगह मोदी मोदी ही मिलना है उन्हें। गुजरात मोदी समर्थकों से भरा पड़ा है।
ढूंढ कर भी उन्हें मोदी विरोधी नहीं नजर आएंगे। उत्तर प्रदेश में ये वो कर चुके हैं। उत्तर प्रदेश में वो कहते हैं ना का दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। उत्तर प्रदेश में उन्होंने, उन्हें ऐसा नज़र आया था किसान आंदोलन के बाद कि शायद उत्तर प्रदेश में एक लहर चलेगी जो बीजेपी को बहा कर ले जाएगी, योगी आदित्यनाथ की जो आ, सरकार है वो फिनिश हो जाएगी, अखिलेश यादव और जो उनका गठबंधन है उसकी सरकार लौट कर आ जाएगी। तो इसी मंशा के साथ वो माइक लेकर घूमे थे, खूब दौड़ भाग की थी, खूब दौड़ भाग की थी, एक एक दिन में तीन तीन वीडियो बनाए थे। कभी अजय मिश्रा टेनी वाले मुद्दे पर मोदी को घेरा था, कभी किसानों के मुद्दे पर घेरा था, और किसानों के मुद्दे पर वो इतना औंधे मुंह गिरे कि जिस किसान संगठन के लिए वो आज सर्वोपरि थे, जिस किसान संगठन की वजह से ये कह सकता हूँ कि उनका चैनल, यूट्यूब चैनल इतना फेमस हो गया था, भारतीय किसान यूनियन, उसके बारे में जो खबरें बाद में आई, जिस तरह से उसमें बिखराव हुआ, किसान यूनियन के नेता जो खासम खास थे राकेश टिकैत के, उनसे अलग हुए। इसके बाद शायद Ajit Anjum ने, ने भी रियलाइज़ कर लिया कि भाई इन लोगों का कुछ करने का फ़ायदा है नहीं, ये सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं। उत्तर प्रदेश के चुनाव के नतीजों ने सदमे में पहुंचा दिया Ajit Anjum को। उन्हें उम्मीद ही नहीं थी। उन्होंने खुद एक वीडियो में एक्सेप्ट किया कि मुझे उम्मीद थी कि 210 के आसपास, 200 के आसपास सरकार बना लेंगे योगी आदित्यनाथ, लेकिन 260 इतना पहुंच जाएंगे उम्मीद ही नहीं थी। Ajit Anjum ये सोच रहे थे कि उनके वीडियो देखकर पब्लिक, पब्लिक की ओपिनियन चेंज हो जाएगी, पब्लिक योगी के खिलाफ हो जाएगी, अखिलेश के या जो संगठन है उनका गठबंधन है उसके समर्थन में हो जाएगी। लेकिन उनकी ओपिनियन मेकर बनने का जो ख्वाब है वो उत्तर प्रदेश की जनता ने धूल में मिला दिया। और मैं अक्सर उस दौरान आपसे ये भी कहा करता था कि ये Ajit Anjum जो उत्तर प्रदेश में वीडियो बनाते हुए घूम रहे हैं, अगर इन्होंने ये काम उत्तर प्रदेश के बजाय पश्चिम बंगाल में भी किया होता तो इनकी धुलाई हो जाती वहाँ पर, और टीएमसी वाले इन्हें बता देते, इनकी अकल ठिकाने लगा देते। मेरे कहने का मतलब ये था, पश्चिम बंगाल में ये गए थे लेकिन ये बीजेपी के खिलाफ गए थे। वहाँ पर इन्होंने टीएमसी के ममता के समर्थन में वीडियो बनाए थे, बीजेपी के खिलाफ वीडियो बनाए थे। तो टीएमसी वालों ने कहा ठीक है, हमारा ही काम कर रहा है, करने दो। साक्षी जोशी भी गई थी वहाँ पर, इन सब लोगों ने और भी कई इस तरह के चैनल्स वाले वहाँ पर गए थे, और सबको ये लगा था कि वो बीजेपी को पश्चिम बंगाल में सरकार बनाने से रोकने में सफल रहे हैं, और गलतफहमी का शिकार हो गए। फिर इन्हें लगा कि अब हम बीजेपी को सरकार बनाने से उत्तर प्रदेश में भी रोक सकते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश वाले के, उत्तर प्रदेश के लोग तो गजब हैं। इन्हें ना तो आम आदमी पार्टी की फ्रीबीज चाहिए, ना तो इन्हें मुफ्त बिजली चाहिए, ना इन्हें मुफ्त ट्रेन चाहिए, ना इन्हें मुफ्त बस चाहिए, इन्हें कुछ चाहिए ही नहीं। इन्हें केवल सुशासन चाहिए और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बढ़िया चाहिए, और वो योगी देने में उन्हें सफल रहे हैं। सारे माफियाओं को योगी ने अंदर बंद कर दिया। इस बार ऐसी परिस्थितियाँ बनी उत्तर प्रदेश में कि उत्तर प्रदेश में जितने भी माफिया थे उन्हें मायावती ने, अखिलेश यादव ने, किसी ने भी टिकट देने से मना कर दिया। कह दिया कि भैया मैं किसी को भी हाथ नहीं करूंगा। मुख्तार अंसारी को अपने बेटे को टिकट दिलवाने के लिए राजभर की पार्टी का रास्ता पकड़ना पड़ा। अखिलेश से कहा कि यार आप अपनी पार्टी से हमें टिकट नहीं देते हो तो ओम प्रकाश राजभर के बेटे, ओम प्रकाश राजभर की पार्टी तो आपके साथ है ही, उससे मेरे बेटे को टिकट दिलवा दो। तब अखिलेश यादव ने आठ ऐसे लोग थे जिन्हें सपा के बजाय राजभर की उस पर टिकट, पार्टी की टिकट पर चुनाव लड़वाया और मुख्तार अंसारी का बेटा विधायक बना भी है, अब तो अरेस्ट हो चुका है, वो भी अपने पिता का नाम रोशन कर रहा है। तो Ajit Anjum को ये लगा कि यार उत्तर प्रदेश में तो कुछ फ़ायदा ही नहीं हुआ हमारे करने से, जनता मानी नहीं है यहाँ की। जब उत्तर प्रदेश में कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो 25 साल से गुणगान कर रही है बीजेपी का, 20 साल से गुणगान कर रही है नरेंद्र मोदी जी का गुजरात की जनता, तो वहाँ हमारे कहने से क्या होगा? वहाँ तो नक्कार खाने में हम तूती बजाते रहेंगे और हो सकता है कहीं पर हमें पकड़ भी ना लें और हो सकता है कि जो मोदी समर्थक हैं हमें दौड़ा ना लें वहाँ पर गुजरात में, और इसी वजह से वो वहाँ पर नहीं गए। हिमाचल प्रदेश में भी नहीं गए। हिमाचल प्रदेश तो हिंदी भाषी था। गुजरात के बारे में Ajit Anjum कह सकते हैं कि वहाँ पर गुजराती भाषा थी, मुझे बोलने में दिक्कत थी, ये वो पता नहीं वो मेरी समझ में आती नहीं बात, या मेरी बात वो समझ पाते या नहीं। लेकिन हकीकत बात यही है कि वो जानते थे कि यहाँ पर बीजेपी वापस आएगी, हिमाचल प्रदेश में भी बीजेपी वापस आने के चांसेस पूरे पूरे हैं, तो इसी वजह से वो वीडियो बनाने के लिए नहीं गए। देखिए, इस तरह की जो मीडिया के लोग हैं, विरोधी मीडिया जिन्हें मैं कहता हूँ, हमें, हम जैसे लोगों को वो godi media कहते हैं, तो इन जैसे लोगों को आ, सबक अपने आप ही मिल जाता है समय के साथ साथ। सत्य हिंदी डॉट कॉम पर ashutosh रोजाना नरेंद्र मोदी के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ अभियान चलाते हैं। वो भी इसी तरह से मुंह की कई बार खा चुके हैं। बस गनीमत यह है कि वो फील्ड में इस तरह से घूमते नहीं माइक लेकर जैसे Ajit Anjum घूमे थे। अब Ajit Anjum ने भी शायद घूमना बंद कर दिया है और शायद कसम खा ली है कि 2019, 2024 के लोकसभा चुनाव आएंगे तब शायद निकल जाएं। अभी तो मुझे लगता नहीं कहीं निकलेंगे Ajit Anjum आने वाले समय में, उनकी स्थिति खराब है। तो साहब ये जो सत्य हिंदी डॉट कॉम है, इसके बारे में भी एक मिनट की बात आपसे करना चाहूँगा और मैं कुछ दिखाना चाहूँगा कि इस तरह का जो मीडिया नरेंद्र मोदी के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाता है, इन लोगों का जरा एक ये देखिए, आज इनके वीडियोस के टाइटल देखिए आप दोस्तों, ये देखिए, ये इनके वीडियोस के टाइटल मैं आपको दिखा रहा हूँ। गुजरात कैसी रही राहुल की पहली सभा, बड़ी चिंता है इन्हें। गुजरात में राहुल की सभा की बड़ी चिंता हुई। गुजरात के बारे में इन्होंने वीडियो बनाया। फिर आप बीजेपी का भी वोट काटेगी, यानी कि कहीं ऐसा ना हो कि सिर्फ congress का ही काट दें, बीजेपी का भी काटेगी आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी वही है जिन्होंने ashutosh को जुतिया कर अपनी पार्टी से बाहर किया था, इन्हें ठेंगा दिखा दिया था। गुजरात, राहुल गांधी, राहुल के सभी अभी आने से congress का फायदा। गुजरात, राहुल की रैली से माहौल बनेगा, इन्हें बड़ी चिंता है राहुल की रैली से माहौल बनाने की। और नए अभियान पर थरूर, एमसीडी बीजेपी की नाक में आपने दम कर दिया। आम आदमी पार्टी के विधायकों पर आरोप लगे हैं अभी हाल ही में, विधायकों की पिटाई हुई है जनता के द्वारा, उस पर मुझे कोई चर्चा इनके यहाँ नजर नहीं आई। बीजेपी ने एमसीडी को गंभीरता से नहीं लिया। अरे वाह, क्या वीडियो बनाया है। एमसीडी स्टिंग ऑपरेशन से आप पर फर्क नहीं। एमसीडी चुनाव, इसलिए बीजेपी बैकफुट पर। राहुल ने बताया यात्रा का मकसद चुनाव से अधिक। भारत जोड़ो यात्रा, मोदी के हमले के पीछे डर नहीं। और राहुल का भाषण का तरीका बदल गया है। वाह, राहुल में अब इन्हें फ्यूचर का नेता नजर आने लगा है। मीडिया तो कई राज्य में आपको जिता चुका है, अब गुजरात मॉडल की बात नहीं करते हैं मोदी। और देखिए, बीजेपी का corruption and commission model Rahul Gandhi. Adani के एनडीटीवी के मालिक होने की प्रक्रिया कल से शुरू। शिवाजी पर टिप्पणी, गुजरात में राहुल मोदी ने किया हमला, अब राउत को राहुल में दिखी उम्मीदें। सब जगह राहुल है या फिर इनके पास आम आदमी पार्टी है। राहुल को की ब्रांडिंग करने में पूरा सत्य हिंदी डॉट कॉम वाले लग चुके हैं। क्या साहित्य मेला, मेलों का बहिष्कार होना चाहिए? वाह, क्या बात है। अब शिवाजी पर congress ने बीजेपी को घेरा, सावरकर विवाद मना करने के बाद भी बोले राहुल, क्यों? गुजरात, मोदी ने संभाला मोर्चा, राहुल की यात्रा में लाखों की भीड़। क्रांतिकारी से हिंदुत्ववादी कैसे बने सावरकर? महाराष्ट्र में बीजेपी की 48 में से 5 सीटें मिलेंगी महाराष्ट्र को, ये कह रहे हैं अगले लोकसभा चुनाव में 48 में से 5 सीटें मिलेंगी, जहां 22-23 सीटें हैं इनकी वहां पर। देखिए, आप समझ सकते हैं कि ऐसे ऐसे ज्ञानी जब इसमें डिबेट लेकर बैठेंगे तो इनका हाल क्या होगा।
राहुल के इस कदम से बहुत दुख हुआ। राहुल ने तो आ बैल मुझे मार कर दिया। लोग यात्रा के बाद के राहुल के इंतजार में, राहुल में बड़ी उम्मीदें दिख रही हैं इनको। सावरकर पर congress चुप नहीं रहेगी। राहुल ने संघ पर साफ लाइन ले ली है। ये तो तथ्य है, सावरकर ने माफी मांगी थी। सावरकर पर बोलकर राहुल बीजेपी के ट्रैप में फंस गए। सावरकर को नहीं बल्कि विचारधारा को अटैक करो। अरे बाप रे, ये राहुल गांधी के गाइड भी बन गए हैं। राहुल गांधी को पूरी सलाह दे रहे हैं। आप पर कसा सिकंजा, राहुल को बम से उड़ाने की धमकी। ओफो, इस कारण ही राहुल पर गर्व होता है। इकलौते राहुल गांधी ही ऐसा करते हैं। राहुल के इस काम से गठबंधन को संकट। राहुल की ये एक बड़ी लाइन खींचने की कोशिश। राहुल गांधी ने किसी पूंजीपति का समर्थन नहीं किया। congress को समाजवादी रास्ते पर ले जाते राहुल गांधी। राहुल ने काउंटर नैरेटिव उभार दिया। मतलब इन लोगों की नज़र में राहुल गांधी इस समय मोदी विरोध का एक फेस बन चुके हैं और ये सब लोग उनको पूरा का पूरा सपोर्ट करने में लगे हुए हैं। तो दोस्तों, इन लोगों का एजेंडा अब लोगों को समझ में आने लगा है। इनका एजेंडा यही है कि मोदी को गाली दो, अपने चैनल के सब्सक्राइबर बढ़ाओ और इसके अलावा इनका कोई एजेंडा है नहीं। दिन भर इसी तरह की ओपिनियन लेकर आना, मुंह की खाना। अगर मेरा मानना है कि अगर ये इतने बड़े प्रेडिक्टर हैं, इतने बड़े चुनाव के विश्लेषक हैं, तो ये बताएं कि 2024 में क्या नतीजा रहने वाला है। आम आदमी पार्टी गुजरात में कितनी सीटें जीतने वाली है ये भी बताएं। क्या नरेंद्र मोदी की सरकार अगली बार नहीं आएगी, बताएं। और ठोक कर बताएं। हमने उत्तर प्रदेश का विश्लेषण किया था हर राउंड के बाद, और आप लोग जानते हैं उसमें मैंने ठोक कर बताया था कि इस राउंड में इतनी सीटें आ रही हैं बीजेपी की, इस राउंड में इतनी सीटें आ रही हैं, और 99% मेरा आकलन सही था दोस्तों। अब आप बताइए कि ये अपने आप को बड़े पत्रकार से कहते हैं, इतना एक्सपीरियंस इनके पास है, 25 30 30 साल से ये काम कर रहे हैं, 25 साल तो खैर मुझे भी हो गए, मेरे से भी पुराने पुराने हैं ajit anjum वगैरह। इन लोगों को इतनी भी सेंस नहीं है कि जनता का मूड क्या है। ajit anjum जनता के बीच दिन रात घूमे उत्तर प्रदेश में और ये भांप ही नहीं पाए कि यहाँ लहर चल रही है। मैं कह रहा हूँ आपको, ajit anjum से मैंने मैसेज भी भिजवाया था कुछ लोगों से, कुछ वीडियो भी बनाए थे मैंने कि ajit anjum जी, सबसे बड़ा फ़ायदा तो आपको ही हुआ है कि आप उत्तर प्रदेश में घूमते रहे, योगी के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ वीडियो बनाते रहे और किसी बीजेपी वाले ने आपको हाथ तक नहीं लगाया। आप टीएमसी के खिलाफ एक वीडियो बना देते जाकर पश्चिम बंगाल में, धुलाई कर देते आपकी पकड़कर टीएमसी वाले, नंबर वन के गुंडे हैं। और अगर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार होती और आप इस तरह के वीडियो बनाते हुए घूम रहे होते समाजवादी पार्टी के खिलाफ, तो बताता हूं आपकी गाड़ी को पलट देते कहीं भी पकड़कर।
तो इस तरह की सोच लेकर आप निकलते हैं तो निश्चित रूप से आपको इतना तो अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि जनता क्या चाह रही है। अब मुझे लग रहा है उत्तर प्रदेश के नतीजों के बाद, उत्तराखंड के नतीजों के बाद इनकी आंख खुल गई और इसीलिए ना ये हिमाचल में गए ना ये गुजरात में गए। तो आशा करता हूँ आप सब लोगों ने जो मुझसे सवाल पूछे थे, बहुत से लोगों के कमेंट मेरे पास आए थे, उन सब का जवाब इसमें आ गया होगा। देखते हैं ajit anjum साहब तक हमारा ये वीडियो पहुंचता है या नहीं, और अगर पहुंचता है तो मैं तो चैलेंज करता हूं कि आइए ajit anjum साहब एक डिबेट मेरे साथ भी कर लीजिए, पत्रकारिता को लेकर ही कर लीजिए, देखते हैं कि कौन सही है कौन गलत है, और मुद्दों पर बात करेंगे। ठीक है, ये ठीक है, आप ये स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि पत्रकार को हमेशा विपक्ष में होना चाहिए और सरकार से सवाल पूछने चाहिए, मैं मानता हूँ बिल्कुल पूछने चाहिए, लेकिन एक सरकार जो 75 साल चली देश में, उससे कितने सवाल आप लोगों ने पूछे थे, जरा उसका भी हिसाब दें। मुझे बताएं कि कितने चैनलों पर बैठकर आपने कितने वीडियो congress के खिलाफ बनाए थे। उस समय तो सब लोग मलाई खा रहे थे बैठकर, लेकिन अब नरेंद्र मोदी आ गए हैं 7-8 साल से, तो सबको परेशानी हो रही है। कुछ तो समय दीजिए उन्हें। नरेंद्र मोदी से भी लोग सवाल पूछेंगे, 2024 के चुनाव में ही शायद पूछें, 2024 के बाद पूछेंगे, लेकिन अभी जनता का मूड है, नरेंद्र मोदी जनता के आंखों में सितारे बने हुए हैं, तो जनता उन्हें पसंद कर रही है। आप इस गलतफहमी को निकाल दें अपने दिमाग से कि आप ओपिनियन मेकर हैं और लोगों की धारणा को बदल सकते हैं। नमस्कार, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।